आज हम बात करते हैं ल्यूकोरिया के बारे में। ल्यूकोरिया, जिसे आयुर्वेद में श्वेत प्रदर कहा गया है, इसी के साथ इसको आम बोलचाल की भाषा में कि सफ़ेद पानी का आना कह दिया जाता है। आज सबसे अच्छी बात यह है कि मैं इसके लिए आपको एक आयुर्वेदिक नुस्खा तो दूंगा ही दूंगा, इसके साथ एक घरेलू नुस्खा भी दूंगा जो बहुत ही कारगर है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं घरेलू नुस्खे के लिए। घरेलू नुस्खे में हमें चाहिए सेब का सिरका। सेब के सिरके के बारे में आप सब जानते हैं। सेब का सिरका जो है कई पैथियों में, यहाँ तक यूनानी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और यहाँ तक कि मॉडर्न में भी इसका बहुत अच्छा रोल है। सेब के सिरके के जो गुण हैं ये एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसकी। ये हमारी बॉडी से टॉक्सिन निकालता है। अब हमें सेब के सिरके का इस्तेमाल कैसा करना है वो जान लीजिए। सेब का सिरका वेजाइना का पीएच लेवल कम करता है और अगर वेजाइना में किसी तरीके से भी दुर्गंध आ रही है तो ये उसका भी नाश करता है। इसका इस्तेमाल करने से पहले हमें टॉपिकली अपनी सेंसिटिविटी चेक करना पड़ेगी। जैसे अगर किसी को भी ल्यूकोरिया की दिक्कत है तो उसे टॉपिकली थोड़ा सेंसिटिविटी चेक करने के लिए थोड़ा सेब का सिरका अपनी स्किन पर लगा कर देखें कि उससे कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। अगर किसी को कोई भी एलर्जिक रिएक्शन हो रहा है तो इस प्रयोग को ना करें और वो आयुर्वेदिक ही जो मैं विधि बताऊंगा उसका प्रयोग करें। अब जो सेब का सिरके का इस्तेमाल हमें करना है वो कैसे करना है, उसके लिए हमें चाहिए सेब का सिरका। जितना सेब का सिरका लेना है उसके ही इक्वल अमाउंट में हमें गर्म पानी लेना है। अब हमारा ये जो घोल तैयार होगा, जिसमें हमने इक्वल अमाउंट में सेब का सिरका और इक्वल अमाउंट में गर्म पानी लिया है, इस घोल से हमें दिन में दो या तीन बार वेजाइनल वॉश करना है। इस वेजाइनल वॉश करने के बाद अगर वेजाइनल वॉश करने में आपको दिक्कत हो रही है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि ये जो डाइल्यूट करा हमने सिरका, इसमें कोई भी रुई का फाहा भिगोकर उसे एक घंटे के लिए योनि के अंदर रख लें और एक घंटे बाद उसे निकाल कर फेंक दें। और ये प्रयोग जो है, फाहे का प्रयोग जो है दिन में दो बार करना है और अगर आपको वेजाइनल वॉश करना है तो वो दो से तीन बार करना है। इसी के साथ हमें सेब के सिरके को जो नहाने का पानी हम यूज़ करते हैं तो एक बाल्टी पानी में दो कप सिरका डाल के हमें उससे स्नान भी करना है। और सेब के सिरके की एक प्रॉपर्टी ये भी रहती है कि ये यीस्ट का इन्फेक्शन पूरी तरीके से ख़त्म करता है वेजाइना में। इसी के साथ हमें सेब का सिरका रोज़ पीना भी है। दो चम्मच सेब का सिरका पानी में डाल के हमें एम्प्टी स्टमक यानी खाली पेट सुबह में लेना है। अगर आपके योनि से किसी भी तरीके की दुर्गंध आती है तो तीन से चार दिन के अंदर ये उस तरीके की ऑर्डर को पूरी तरीके से ख़त्म कर देगा। और अगर आपको ये सफ़ेद पानी की दिक्कत है उसमें भी आपको 99% तक CURE मिलेगा। ये था हमारा घरेलू उपाय। अब हम बात करेंगे आयुर्वेदिक उपाय की।
अगर आप आयुर्वेदिक उपाय के साथ इस घरेलू उपाय को करेंगे तो और भी अच्छा है। अब आयुर्वेदिक उपाय में क्या करना है उसको हम बताते हैं। आयुर्वेदिक उपाय के लिए हमें चाहिए पुष्यानुग चूर्ण। पुष्यानुग चूर्ण किसी भी कंपनी का आप ले लें, अच्छी कंपनी का लें। पुष्यानुग चूर्ण को लेने का तरीका क्या है? हमें चाहिए एक चम्मच पुष्यानुग चूर्ण। पुष्यानुग चूर्ण को जिस पानी से लेना है उस पानी को हमें, अगर जैसे पुष्यानुग चूर्ण हमें सुबह में लेना है तो उस पानी को हमें रात में तैयार करना पड़ेगा। यानी हमें एक कप पानी लेना है, उसमें एक चम्मच चावल लेना है, चावल के दाने उसमें डाल देंगे हम और सुबह को वो चावल के दाने उस पानी में मसल कर उस पानी से एक चम्मच पुष्यानुग चूर्ण का सेवन दिन में करेंगे। और फिर दिन में एक एक कप पानी और लेकर उसमें एक चम्मच चावल के दाने डालकर ऐसे ही उसे मथकर उस पानी का इस्तेमाल से रात में हम लेंगे। ऐसे दोनों टाइम पुष्यानुग चूर्ण लेना है हमें। इसी के साथ हमें लेना है चंद्रप्रभावटी। पुष्यानुग चूर्ण एक चम्मच लेना है, इस बात का ध्यान रखें। और इसके साथ हम लेंगे चंद्रप्रभावटी जो दो दो गोली सुबह शाम लेना है। और साथ हम लेंगे फेमीफ्लेक्स नाम की टैबलेट मिलती हैं मार्केट में आराम से मिल जाती हैं। आप इसमें ये जो मैं तीन टैबलेट बताने जा रहा हूँ, इन तीनों में से किसी एक का इस्तेमाल आपको करना है। या तो आपको फेमीफ्लेक्स टैबलेट लेना है जो दो दो गोली दिन में तीन बार लेना है, यानी टू टैबलेट टीडीएस में। अगर आप फेमोन फोर टैबलेट लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं, वो एक एक गोली दिन में तीन बार लेंगे। और अगर आप ल्यूकोल नाम से टैबलेट लेना चाहें तो वो दो दो गोली सुबह शाम लेंगे। लेकिन मैं को, आप कोशिश करें कि आप फेमीफ्लेक्स टैबलेट लें, इसका रिज़ल्ट इस कॉम्बिनेशन के साथ अच्छा है। अगर आपके कोई भी जानने वाले को ये बीमारी काफ़ी टाइम से है और उसे किसी तरीके का लाभ नहीं मिल रहा है तो इस फार्मूले को उसको फॉरवर्ड करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, इस पर कमेंट करें और शेयर करें। अगर आपको कोई भी नई बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे बताएं, पर्सनल मैसेज में बताएं। और मेरा ये ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे आप मुझे मेल कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म करना चाहूँगा। धन्यवाद।